इंपॉर्टेंट सवाल है कि एक सौ इक्कीसवां संविधान संशोधन का संबंध किससे है, तो ये भी आपका जीएसटी से है। अगर पूछ लिया जाए जीएसटी कैसा कर है, तो ये आपका समवर्ती सूची का अप्रत्यक्ष कर है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, जीएसटी किस समिति की सिफारिश पर लागू हुआ? ये भी ध्यान रखिएगा, विजय केलकर समिति की सिफारिश पर ये लागू होता है, ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, पत्तियों में मौजूद जो हरा रंग है, आप देखते होंगे हरा रंग किस नाम से जाना जाता है इसे, तो क्लोरोफिल इसको कहा जाता है या हिंदी में इसको पर्णहरित भी कहा जाता है। सवाल नंबर इसे दूसरा क्या बन सकता है कि ठीक है आप क्लोरोफिल की बात कर रहे हैं तो क्लोरोफिल में कौन सा धातु पाया जाता है? आंसर हो जाएगा मैग्नीशियम। मैग्नीशियम को, मैग्नीशियम का अगर पूछ लिया जाए कि आपका परमाणु संख्या कितना होता है, बारह होता है। कौन से वर्ग में आते हैं? वर्ग दो में और आवर्त तीन में आते हैं ये पीरियोडिक टेबल में, ठीक है। पौधे में भोजन का निर्माण किस प्रक्रिया से होता है? महत्वपूर्ण सवाल है ये आपका जो ये प्रक्रिया, इसका नाम है प्रकाश संश्लेषण और इंग-, और इंग्लिश में इसको कहते हैं फोटोसिंथेसिस। ध्यान रखिएगा, इससे एक बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट सवाल बनता है क्या, ध्यान रखिएगा आप। इस प्रक्रिया में जो पौधे हैं सी ओ टू ग्रहण करते हैं, ध्यान रखिएगा सी ओ टू क्या करते हैं, ग्रहण करते हैं, वहीं ओ टू का ये उत्सर्जन करते हैं। प्रक्रिया कौन सी है वो ध्यान रखिएगा, प्रकाश संश्लेषण। लेकिन सवाल आपको अगर ऐसे घुमा के पूछ दिया जाए, पौधे श्वसन प्रक्रिया, ठीक है, ये श्वसन प्रक्रिया में कौन सा गैस लेते हैं, तो जब श्वसन प्रक्रिया की बात आएगी तो ये ओ टू ग्रहण करते हैं और सी ओ टू का उत्सर्जन करते हैं, ठीक है। श्वसन प्रक्रिया जैसे कि हम मानव करते सेम इसी तरह से पौधे भी करते, बस प्रकाश संश्लेषण वाला ध्यान रखना है आपका, सी ओ टू ग्रहण करते हैं और ओ टू का उत्सर्जन करते हैं। बात करते हैं पौधे में, पौधे में जो जाइलम का है इसका काम क्या है, ठीक है, जो जाइलम है आपका इसका काम क्या क्या है, तो इसका काम है जल तथा खनिज लवण को जड़ से पौधे में ऊर्ध्वाधर ऊपर ले जाना और पूरे पौधे तक पहुंचाना, जाइलम का यही काम है, ठीक है। फिर दूसरा एक ध्यान रखिएगा फ्लोएम। फ्लोएम भी एक सवाल आता है एग्जाम में कि फ्लोएम का क्या काम है, तो फ्लोएम का काम है पत्ती में जो भोज्य पदार्थ हैं, जो पत्ती में भोजन बनता है उस भोज्य पदार्थ को संपूर्ण पौधे में संवहन करना इसका काम है। तो जाइलम और फ्लोएम ये दो नाम ध्यान रखना है आपको। बात करते हैं डॉल्फिन। डॉल्फिन की अगर मैं बात करूँ को राष्ट्रीय जलीय जीव किस वर्ष घोषित किया गया, ये महत्वपूर्ण सवाल है। पाँच अक्टूबर दो हज़ार नौ को इसको घोषित किया गया है, ठीक। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, डॉल्फिन को राष्ट्रीय जलीय जीव किस वर्ष घोषित किया गया। सवाल ये भी बन सकता है मोर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है, पावो क्रिस्टोपस। वही बात करते हैं डॉल्फिन से, अगर बात हो ही रही तो डॉल्फिन रिसर्च सेंटर कहाँ स्थित है, पटना बिहार में स्थित है। और अगर बात कर लिया जाए कि पहली बार राष्ट्रीय डॉल्फिन दिवस कब मनाया गया, पाँच अक्टूबर को ही, लेकिन दो हज़ार बाईस में, ठीक। चलिए आर्किटेक्चर की जड़ने की तकनीक पिएट्रा डियोरा जो है आपका, जिसको कहते हैं क्या, पिएट्रा डियोरा का मतलब होता है अर्ध कीमती पत्थर। ये किस स्मारक में, जो ताजमहल आप देखे हैं, ताजमहल में कौन सी तकनीक इसमें यूज हुआ है आपका, पिएट्रा ड्यूरा। पिएट्रा ड्यूरा जिसे कहते हैं अर्ध कीमती पत्थर। तो सवाल ये भी बन सकता है, ताजमहल की अगर बात हुई है तो ताजमहल को यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज में कब शामिल किया गया था? 1983 में शामिल किया गया था। वही बात करते हैं चार बाग शैली में निर्मित जो स्मारक है हुमायूं का मकबरा, ठीक है, चार बाग जो चार बाग शैली है इसमें निर्मित स्मारक है हुमायूं का मकबरा। तो हुमायूं का मकबरा किस शैली में निर्मित है? चार बाग शैली में निर्मित है। ये है कहाँ? दिल्ली में। और बनाया था किसने इसको? गुलबदन बेगम ने बनवाया था। और 1983 में इसे यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में इसे शामिल किया गया। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं, एतमादुल्ला का मकबरा कहाँ स्थित है? आगरा, ठीक है, आगरा। और इसे नूरजहां ने बनवाया था तथा ये भी जो है कौन सा तकनीक से बना है? पिएट्रा डेवरा, जिसको भी मैंने बताया था क्या, अर्ध कीमती पत्थर जिसको कहा जाता है। सवाल जो है गेटवे ऑफ इंडिया ये कहाँ स्थित है? तो ये आंसर हो जाएगा इसका मुंबई में। सवाल अगर आ जाए कि इंडिया गेट कहाँ है तो दिल्ली में। देखिए सवाल बहुत ही आसान है, लेकिन एग्जाम में कई बार ऐसा, ऐसा भी होगा कि आप इतने, मीन्स कि आप एग्ज़ाम में क्या होता है, एग्ज़ाम के जो प्रेशर से कई बार ऐसे छोटे-छोटे क्वेश्चन भी आप गलती कर बैठते हैं, जल्दीबाजी में पढ़ लेते हैं गेटवे ऑफ इंडिया और टिक करके आ जाते हैं दिल्ली, ठीक है। और वहीं इंडिया गेट को अगर पूछा जाए तो आप मुंबई टिक कर देते हो, तो ऐसे गलती नहीं करेंगे, ध्यान रखिएगा। चार जो चार मीनार है कहाँ पे? ये हैदराबाद में है। नमक का रासायनिक नाम क्या है? तो N A C L, N A C L को क्या कहते हैं? सोडियम क्लोराइड कहते हैं, ठीक। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि सोडियम कार्बोनेट का सूत्र क्या है? तो N A two C O three into ten S two इसका सूत्र है और इसे धोने का सोडा या वॉशिंग पाउडर भी कहते हैं। सोडियम बाइकार्बोनेट का सूत्र क्या है? N A H C O three. Lavani जो है कौन से राज्य का लोक नृत्य है? तो फेस्टिवल और डांस, ध्यान रखिएगा, सवाल एग्जाम में पूछा जाता है, महाराष्ट्र का है। विदेशिया जट जाटनी या जट जाटिनी के लिखा रहता है, झुमरी कहाँ का नृत्य है या डांस है ये? ये बिहार का डांस है। वही बात करते हैं कालबेलिया, ठीक है, वही बात करते हैं कालबेलिया, गिंदर, घूमर कहाँ का नृत्य है? ये आपका राजस्थान का डांस है। तो इसमें भी कालबेलिया जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। पुस्तक इंडिया जो है 2020, turning point, wings of fire, ignited mind किसकी लिखी पुस्तक है? ये सारे के सारे जो लिखी पुस्तक है एपीजे अब्दुल कलाम के द्वारा लिखी गई पुस्तक है। भारत के पहले शिक्षा मंत्री कौन थे? ध्यान रखिएगा मौलाना अबुल कलाम आज़ाद पहले शिक्षा मंत्री थे भारत के।
इंडिया विंस फ्रीडम किसकी लिखी पुस्तक है? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद की लिखी पुस्तक है। भारत में कुल कितने शास्त्रीय डांस है या नृत्य है? आंसर हो जाएगा यहाँ पे आठ। और इन आठों शास्त्रीय डांस का यहाँ पे नाम एक बार देख लीजिए क्या है। भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। आपका कुचिपुड़ी आपका आंध्र प्रदेश का है। कथक आपका जो है उत्तर प्रदेश का है या उत्तर भारत में ये डांस फेमस है। मोहिनी अट्टम जो है केरल का है। कथकली ये भी आपका केरल का है। तो ये दोनों जो है आपका केरल का है। सत्रिया है असम का है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। मणिपुरी मणिपुर का है, ओडिसी ओडिशा का है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। इंग्लिश चैनल को तैर कर पार करने वाली पहली भारतीय महिला कौन है? आरती साहा। वही सवाल अगर ऐसा पूछ लिया जाए, इंग्लिश चैनल तैर कर पार करने वाले पहले जो है भारतीय पुरुष कौन है? तो आंसर हो जाएगा मिहिर सेन। नेक्स्ट सवाल पे थे कि अरावली की पहाड़ियां से कौन सी नदी निकलती है? आंसर हो जाएगा लूनी नदी। कच्छ की रन में, ठीक है, कच्छ की रन में गुजरात में ये विलुप्त हो जाती है, ध्यान रखिएगा। अरावली, अरावली की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? गुरु शिखर। ये है कहाँ? माउंट आबू राजस्थान में स्थित है। सतपुड़ा पर्वत श्रेणी की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? धूपगढ़। ये है कहाँ? मध्य प्रदेश में। नीलगिरी पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी का नाम क्या है? डोडा बेट्टा। और ये भी ये कहाँ है? आपके तमिलनाडु में। और अगर बात कर लिया जाए ये डोडा बेट्टा या नीलगिरी की पहाड़ी की अगर ये बात की जा रही है तो यहाँ पे कौन सी जनजाति पाई जाती है? टोडा जनजाति यहीं पे पाई जाती है। पश्चिमी घाट तथा पूर्वी घाट, पश्चिमी घाट तथा पूर्वी घाट आपस में कहाँ मिलते हैं? नीलगिरी की पहाड़ी में मिलते हैं। मैकाल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? अमरकंटक की पहाड़ी है कहाँ पे? छत्तीसगढ़ में। अमरकंटक की पहाड़ी से कौन सी नदी निकलती है? नर्मदा तथा सोन नदी जो है दोनों यहीं से निकलती है। बात करते हैं धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है? नर्मदा नदी पर है कहाँ? मध्य प्रदेश में। वही बात करते हैं ओंकारेश्वर बांध किस नदी पर है? ये भी नर्मदा नदी पर है और है कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? ये भी नर्मदा नदी पर है और ये है कहाँ? लेकिन ये है गुजरात में। नर्मदा तथा ताप्ती नदी किस ओर बहती है? तो ये पश्चिम की ओर बहने वाली नदियां हैं और अरब सागर में गिरती हैं। ठीक है, ये दो नाम जरूर ध्यान रखिएगा, नर्मदा तथा ताप्ती पश्चिम की ओर बहती है, ध्यान रखिएगा, पश्चिम की ओर बहती है और अरब सागर में आकर गिरती है। चलिए नेक्स्ट सवाल पे देखिए, भारतीय अर्थव्यवस्था का प्राथमिक क्षेत्र कौन सा है? तो कृषि, पशुपालन और मत्स्य क्षेत्र, ये तीनों नाम ध्यान रखिएगा आपके जो है प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, वहीं द्वितीय क्षेत्र भारतीय अर्थव्यवस्था का कौन सा है? तो आपका उद्योग हो जाएगा। वहीं जो है तीसरा या तृतीय क्षेत्र कौन सा है? आपका सेवा हो जाएगा। करेक्ट इसका आंसर।
अगर बात कर लिया जाए कि सर्वश्रेष्ठ लौह अयस्क क्या कहलाता है, मैग्नेटाइट, इसका सूत्र होता है F E three O four होता है। लेकिन सवाल अगर आपसे ये पूछ लिया जाए भारत में सर्वाधिक पाया जाने वाला लौह अयस्क कौन सा है, आंसर हो जाएगा हेमाटाइट और इसका जो सूत्र होता है F E two O three. Next सवाल पे आते हैं कि कार्नेटाइट पिच ब्लैंड किस धातु के अयस्क है, ये यूरेनियम के अयस्क हैं। सी भूमि लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ है, ये झारखंड में है। मयूरभंज लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ है, ये उड़ीसा में है, ध्यान रखिएगा उड़ीसा में। और मयूरभंज लौह और उड़ीसा की मैं बात करूँ तो राष्ट्रपति अभी जो दौर हमारी जो वर्तमान राष्ट्रपति हैं द्रौपदी मुर्मू, ये कहाँ की हैं, आपके मयूरभंज उड़ीसा की हैं। बेला डीला लौह अयस्क क्षेत्र कहाँ पे, ये छत्तीसगढ़ में है। वहीं रानीगंज कोयला क्षेत्र किस लिए प्रसिद्ध, कहाँ पर, कहाँ ये प्रसिद्ध है, ये कहाँ की फेमस है, तो ये पश्चिम बंगाल की फेमस है रानीगंज कोयला क्षेत्र। थोरियम जो कि अयस्क है किसका, मोनोजाइट का अयस्क है, थोरियम का प्रचुर भंडार कहाँ पाया जाता है, केरल में। बेस्टिल जेल या फिर बास्तिल का कला दुर्ग, ठीक है, बास्तिल कला दुर्ग पर जनता के हमले से कौन सी घटना को जन्म दिया, ठीक है, ये घटना जो ये हमला कौन सी घटना को जन्म दिया था, फ्रांस की क्रांति थी, फ्रांस की क्रांति को जन्म देने वाला था ये बेस्टिल जेल या फिर बास्तिल कला दुर्ग पर जनता के हमले को, ठीक है। तो सवाल ये भी बन सकता है कि फ्रांस की क्रांति किसके विरोध में हुआ था, लुई सोलहवां के विरोध में हुआ था, कब, 1789 में। तो बेस्टिल जेल फ्रांस की क्रांति का कारण बनता है, ध्यान रखिएगा। समानता स्वतंत्रता, ठीक है, समानता स्वतंत्रता तथा बंधुत्व, ठीक है, का नारा भारत ने कहाँ से लिया है, फ्रांस की क्रांति से ही लिया था। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि बोल्शेविक क्रांति जिसे कहते हैं रूस की क्रांति भी कहा जाता है, कब हुआ था, 1917 में, और किसके द्वारा, लेनिन के द्वारा। सोवियत संघ का विघटन किसके समय होता है, मिखाइल गोर्बा, गोर्बाचेव के समय होता है, और कब होता है, 1991 में। और इसलिए इंपॉर्टेंट बन जाता है कि इनका हाल ही में अभी क्या हुआ है, निधन हुआ है, ठीक है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है, डीऑक्सीराइबोज न्यूक्लिक एसिड होता है। डीएनए का दुई, दुई कुंडली, ठीक है, दुई कुंडलित मॉडल जो है, या जिसे कहते हैं हम लोग हेलिक्स मॉडल भी कहते हैं, किसने दिया था, वाटसन तथा क्रिक ने दिया था। डीएनए किसका बहुलक है, न्यूक्लियोटाइड का ये बहुलक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि डीएनए में नाइट्रोजन क्षारक के रूप में क्या होता है, एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोसिन होता है और थाइमिन होता है, ध्यान रखिएगा। वही आरएनए में नाइट्रोजन क्षारक के रूप में क्या होता है, एडेनिन होता है, ग्वानिन होता है, साइटोनिन, साइटोसिन होता है और यूरोसिल होता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि 1920 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की बैठक कहाँ हुई थी, तो ध्यान रखिएगा नागपुर में होता है। इसकी अध्यक्षता विजय राघवाचार्य ने किया था। और क्यों ये 1920 वाला ही क्यों इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्योंकि इसी अधिवेशन में, इसी अधिवेशन में असहयोग आंदोलन प्रस्ताव पारित हुआ था, इसलिए सवाल बन जाता है इंपॉर्टेंट, क्योंकि इसी अधिवेशन में असहयोग आंदोलन प्रस्ताव पारित हुआ था। और अगर पूछ लिया जाए कि इस समय वायसराय कौन था, तो चेम्सफोर्ड था, ठीक है।
नेक्स्ट सवाल पे कि चौरी चौरा घटना कब होती है? फरवरी 1922 में होती है, गोरखपुर जिले, उत्तर प्रदेश, ठीक है, उत्तर प्रदेश। और इसी घटना के बाद असहयोग आंदोलन जो है स्थगित कर दिया गया। अगर सवाल पूछा जाए कि नीरी का फुल फॉर्म क्या है या नीरी कहाँ स्थित है, तो आंसर तो हो जाएगा नागपुर। इसका फुल फॉर्म होगा national environment engineering research institute, ठीक। चलिए, light of Asia, light of Asia या एशिया की ज्योति किसे कहा जाता है? महात्मा बुद्ध या भगवान बुद्ध को कहा जाता है। लाइट ऑफ एशिया किसकी लिखी पुस्तक है, ये भी ध्यान रखिएगा, जयराम रमेश के द्वारा ये लिखी पुस्तक है। रामकृष्ण मिशन की स्थापना कब होती है? अठारह में होती है और किसके द्वारा होती है? स्वामी विवेकानंद जी के द्वारा। तो प्रबुद्ध भारत जो पत्रिका है ये किसकी पत्रिका थी? स्वामी विवेकानंद जी की पत्रिका थी। हिंद स्वराज किसकी लिखी पुस्तक थी? महात्मा गांधी की लिखी पुस्तक थी। हड्डियों का अध्ययन क्या कहलाता है? ऑस्टियोलॉजी कहलाता है। वयस्क मनुष्य में कुल कितनी हड्डियां होती है? 206 होती है। वहीं नवजात शिशु में कुल कितनी हड्डी होती है? 300 होती है। मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी का नाम क्या है? फीमर, ठीक है। और ये कहाँ की हड्डी है? जांघ की हड्डी है। वही बात करते हैं मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी, लंबी तो हो गई फीमर, ठीक है, स्टेपिज हो गया। सबसे छोटी हड्डी कहाँ की है? कान की हड्डी है। जबड़े की हड्डी को क्या कहा जाता है? मैंडिबल कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। श्रीलंका में गृह युद्ध कब समाप्त होता है? ये समाप्त होता है 2009 में, चलता है 1989 से 2009 तक। और L T T E liberation tiger of Tamil Eelam की समाप्त होने पर यहाँ ये गृह युद्ध समाप्त होता है। मित्र शक्ति श्रीलंका जो युद्ध अभ्यास है, मित्र शक्ति श्रीलंका अलग अलग जो युद्ध अभ्यास की बात हो रही है, इन दोनों जो हो, होता है ये दोनों अभ्यास जो है किन दो देशों के बीच में होता है? भारत और श्रीलंका के बीच में होता है। भारत और श्रीलंका के बीच कौन सी जल संधि है? पाक जल संधि है, ध्यान रखना आपको। लड़ो तथा भागो या इमरजेंसी हार्मोन किससे निकलता है? एड्रेनल ग्लैंड से निकलता है। जैविक घड़ी या इसको कहते हैं बायोलॉजिकल क्लॉक किस घड़ी को कहा जाता है? किस, सॉरी यहाँ पे लिखिएगा, किस ग्रंथि को कहा जाता है? तो पीनियल ग्रंथि को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि जनसंख्या की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश है। सबसे छोटा राज्य कौन सा है? सिक्किम। वही बात करते हैं क्षेत्रफल, ये तो जनसंख्या की दृष्टि से हो गया। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। और सबसे छोटा राज्य है गोवा। वही बात करते हैं सर्वाधिक तटीय सीमा किस राज्य की है? गुजरात की। और सबसे छोटा सीमा गोवा की। गोवा राज्य कब बनता है? 1987 में। ये सारी बातें ध्यान रखना आपको।
दूध सागर जलप्रपात कहाँ है? गोवा में है। सिग्मो फेस्टिवल कहाँ होता है या कहाँ का है? ये भी गोवा का है। गोवा किसके अधीन रहा था? पुर्तगालों के अधीन रहा था। पहला ओलंपिक कब हुआ था? अठारह सौ छियानवे एथेंस में होता है। सोवियत संघ किस वर्ष टूटा था? 1991 में। किस देश ने महिलाओं को सबसे पहले वोट देने का अधिकार दिया? न्यूजीलैंड ने दिया। भारत में वोट देने का अधिकार 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष किस संविधान संशोधन के तहत होता है? इकसठवां संविधान संशोधन 1989 के तहत होता है। भारत की पहली रामसर साइट कौन सी है? चिल्का झील है। कहाँ है ये? ओडिशा में। नलवाना पक्षी अभ्यारण्य कहाँ है? चिल्का झील के अंदर। कहाँ? ओडिशा में। भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? बुलर झील है। ये है कहाँ पे? आपका जम्मू कश्मीर में। ओडिशा में सबसे बड़ी अप्रवाही पानी की झील कौन सी है? चिल्का झील है। एक ऐसे नृत्य का रूप जो कला में हिंदू और मुस्लिम विशिष्टता के अद्भुत संयोग का प्रतिनिधित्व करता है, आंसर हो जाएगा कथक। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। एसएससी इस तरह से सवाल कई बार पूछ लिया जाता है, क्यों? इसका रीजन आपको आगे पता चलेगा। वाजिद अली कौन थे? तो अवध के अंतिम नवाब थे, साथ ही साथ कथक को बढ़ावा देने वाले ये व्यक्ति पहले व्यक्ति हैं। वहीं पंडित बिरजू महाराज का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ये भी कथक से। तो देखिए यह भी कथक और यहाँ भी कथक, लेकिन ये, ये जो वाज, जो वाजिद अली थे ये मुस्लिम थे और ये पंडित बिरजू, बिरजू महाराज क्या थे? हिंदू थे। तो इन दोनों का जुगलबंदी को ही इस नाम को दिया गया, जो कि हिंदू और मुस्लिम का जो है संयोग, अद्भुत संयोग को प्रतिनिधित्व करता है, वो है कथक। ठीक, सिपाही विद्रोह की अगर मैं बात करूं कब होता है? अठारह सौ सत्तावन में। अगर लखनऊ की अगर बात किया जाए, सिपाही विद्रोह जो होता है लखनऊ में अठारह सौ सत्तावन में, इसकी, इसका नेतृत्व कौन किया था? तो बेगम हजरत महल ने इसका नेतृत्व किया था। और ये भी ध्यान रखिएगा, बेगम हजरत महल जो है किनकी वाइफ थी? ये वाजिद अली की ही, ये कौन थी? ये वाइफ थी, ये ध्यान रखिएगा। तो सिपाही विद्रोह अठारह सौ सत्तावन लखनऊ में नेतृत्व किसने किया? बेगम हजरत महल ने। बात करते हैं मोपला विद्रोह की। मोपला विद्रोह कब होता है? 1921 में, कहाँ पे? केरल में। वहीं बात करते हैं पाइका विद्रोह कब होता है? 1817 और कहाँ? उड़ीसा में। A century is not enough किस भारतीय क्रिकेट की लिखी, क्रिकेटर की लिखी पुस्तक है? सौरव गांगुली की। प्लेइंग इट माई वे किसकी लिखी पुस्तक है? सचिन तेंदुलकर की लिखी पुस्तक है। नो स्पिन किसकी ऑटोबायोग्राफी है? शेन वॉर्न की, ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी थे। हाल ही में इनका क्या हो गया? इनका निधन हो गया। बिलीव किसकी ऑटोबायोग्राफी? सुरेश रैना की है। राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम कब पारित होता है? इसको क्या कहते हैं? इसका फुल जो शॉर्ट फॉर्म होगा NREGA, national rural employment guarantee act कब की है? 2005 की है। लागू कब होता है? 2 फरवरी 2006 को ये लागू होता है। वही बात करते हैं, इसका नाम जो है नरेगा से मनरेगा कब होता है? ठीक है, मनरेगा कब होता है? इसका नाम मनरेगा आपका जो होता है 2 अक्टूबर 2009 से इसका नाम मनरेगा हो जाता है। दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा स्टैचू ऑफ यूनिटी किसकी है? तो ये सरदार वल्लभ भाई पटेल जी की प्रतिमा है। ये स्थित कहाँ पे? केवड़िया गुजरात में है। कितना मीटर ऊंचा? एक सौ बेरासी मीटर ऊंचा, दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा। निर्माता कौन? Ram Sutar. Statue of equality कहाँ पे है? ये हैदराबाद में है। किसका प्रतिमा? तो संत रामानुजाचार्य जी का प्रतिमा है। और कितनी फीट ऊंची है? 216 फीट ऊंची है। सरदार वल्लभ भाई पटेल की बात वही रही है तो सरदार वल्लभ भाई पटेल का अगर मैं बात करूँ, कराची अधिवेशन की अध्यक्षता उन्नीस सौ इकतीस में इन्होंने किया था। स्ट्रेट फ्रॉम the heart किसकी पुस्तक लिखी पुस्तक है? कपिल देव की लिखी पुस्तक है। राष्ट्रीय एकता दिवस कब मनाया जाता है? इकतीस अक्टूबर को। और किसके जन्मदिन पर? तो सरदार वल्लभ भाई पटेल जी के जन्मदिन पर। त्रिस्तरीय पंचायती प्रणाली की अगर मैं बात करूं, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बलवंत राय मेहता समिति की सिफारिश पर आती है पहला बात। 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ नागौर राजस्थान से जवाहरलाल नेहरू द्वारा इसकी शुभारंभ होती है। ठीक है, त्रिस्तरीय पंचायती जो प्रणाली है कितने स्तर की है? तीन स्तर की है। ठीक है, एक तो जिला स्तर, दूसरा पंचायत समिति और तीसरा ग्राम पंचायत। फिर आगे बढ़ते बलपन बलवंत राय मेहता समिति का गठन कब होता है? 1957 को। अशोक मेहता समिति का गठन होता है 1977 को। इनका अगर बात करें तो ये द्विस्तरीय पंचायती राज व्यवस्था पर आधारित था। लक्ष्मीमल सिंघवी समिति कब की? 1987 की है। और पंचायती राज व्यवस्था को संवैधानिक दर्जा की मांग इन्होंने किया था। पीके थुंगनू समिति ये कब की है? 1989 की है। वही बात करते हैं इन्हीं की सिफारिश पर, इन्हीं के सिफारिश पर तिहत्तरवां संविधान संशोधन तथा चौहत्तरवां संविधान संशोधन जो है अस्तित्व में आया था, पीके थुंगनू समिति। दिलीप भुरिया समिति की सिफारिश पर कौन सा अधिनियम आता है? पेसा एक्ट आता है। कब का है ये? 1996 का है। पेसा का फुल फॉर्म होगा पंचायती राज एक्सटेंशन शेड्यूल एरिया। तिहत्तरवां संविधान संशोधन कब का है? ये 1992 का है और पंचायती राज व्यवस्था से संबंधित है और लागू होता है 24 अप्रैल 1993 को ये लागू होता है। ग्यारहवीं अनुसूची में शामिल है और इसमें कुल उनतीस विषय हैं। कुल अनुच्छेद इसमें जो शामिल है सोलह, दो सौ तैंतालीस से लेकर दो सौ तैंतालीस ओ तक। फिर बात करते हैं चौहत्तरवां चौहत्तरवां संविधान संशोधन का संबंध किससे? शहर निकाय से है। 1993 का एक्ट के तहत बारहवीं अनुसूची में इसे शामिल किया गया और कुल विषय इसमें कितना है? अट्ठारह। नौवीं अनुसूची जो है प्रथम संविधान संशोधन अधिनियम के तहत उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा इसे जोड़ा गया है। नौवीं अनुसूची जो कि प्रथम संविधान संशोधन है 1951 का। स्थानीय सुशासन के जनक कौन है? कौन था? रिपन था। पहली बार जनगणना कब हुआ था? अठारह सौ बहत्तर में। किसके समय में? मेयो के समय में हुआ था। दशकीय आधार पर जनगणना किसने शुरू किया था? रिपन ने किया था अठारह सौ इक्यासी में।
तमिलनाडु के तट को क्या कहा जाता है? कोरोमंडल। केरल के तट को क्या कहा जाता है? मालाबार। गोवा के तट को कहा जाता है कोंकण। किस युद्ध में नेपोलियन, जो कि फ्रांस का था, की पराजय हुई थी? वाटरलू। कब होता है? 1815 में। ब्रिटिश सेना का नेतृत्व कौन करता है? ड्यूक ऑफ वेलिंगटन करता है। वहीं फ्रांसीसी सेना का नेतृत्व कौन करता है? नेपोलियन करता है। जहाँ पे नेपोलियन की क्या होती है? पराजय होती है, अंग्रेज यहाँ पे जीत जाते हैं। भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? समुद्रगुप्त को कहा जाता है। किस रक्त ग्रुप वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल डोनर कहा जाता है? ओ निगेटिव वाले को। किस रक्त ग्रुप वाले व्यक्ति को यूनिवर्सल रिसेप्टर कहा जाता है? ए बी पॉजिटिव वाले को। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं कि ब्लड ग्रुप की खोज किसने किया था? लैंड स्टीनर ने किया था। वही बात करते हैं ब्लड का जो पीएच मान होता है वो क्या होता है? सात दशमलव चार होता है। ये लगभग क्षारीय, ये लगभग क्या होता है? क्षारीय होता है। तो ब्लड ग्रुप का जो है आपका आ, होगा लैंड स्टीनर, ठीक है। और ब्लड सर्कुलेशन का विलियम हार्ले। प्रयाग या इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की रचना किसने किया था? हरिसेन ने किया था। समुद्रगुप्त के दरबारी कवि थे हरिसेन, ध्यान रखना है आपको। समुद्रगुप्त का उत्तराधिकारी कौन हुआ? चंद्रगुप्त द्वितीय होता है। किस विजय के उपलक्ष्य में चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी के सिक्के चलाए थे? शकों पर विजय के उपलक्ष्य में। योजना आयोग का गठन कब होता है? 15 मार्च 1950 को होता है। और इसके जगह पे ही आता है क्या? योजना के जगह पे आता है नीति आयोग। इसकी गठन गठन होती है 1 जनवरी 2015 को। इसका फुल फॉर्म क्या होता है? National institution for transforming India होता है। निर्वाचन आयोग की स्थापना कब होती है? 25 जनवरी 1950 को होती है। पंचायती राज दिवस कब मनाया जाता है? 24 अप्रैल को। राष्ट्रीय मतदाता दिवस मनाया जाता है 25 जनवरी को, ठीक है। फिर बात करते हैं नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पनगड़िया थे पहले उपाध्यक्ष। नीति आयोग के पहले सीईओ कौन थे? सिंधु सिंधु खुल्लर, ठीक है, सिंधु खुल्लर नाम ठीक कर लीजिएगा। अमीबा तथा जीवाणु कैसे जीव है? ये दोनों एक कोशीय जीव है। भारत की कुल समुद्री सीमा कितनी है? सात हज़ार सात हजार पाँच सौ सोलह किलोमीटर लगभग। भारत की कुल स्थलीय सीमा, ये तो समुद्री सीमा हो गया, स्थलीय जो सीमा है पंद्रह हजार दो सौ किलोमीटर के लगभग में है। मिग ट्वेंटी वन का उड़ान भरने वाली पहले भारतीय वायुसेना अधिकारी कौन बनी? तो आपका नाम हो जाएगा अवनी चतुर्वेदी। भारत की पहली महिला राफेल जेट पायलट कौन बनी? शिवांगी सिंह। कहाँ की हैं? ये वाराणसी की हैं। भारत की तीन महिला फाइटर पायलट एक साथ बनी थी, नाम था इनका अवनी चतुर्वेदी, भावना कांत और शिवांगी सिंह। भारत की पहली महिला सह पायलट कौन बनी? पीवी सिंधु, बैडमिंटन खिलाड़ी हैं ये। प्रथम विश्व युद्ध में अपने प्राणों का बलिदान करने वाले भारतीय सैनिकों की याद में बनाए गए अखिल भारतीय युद्ध स्मारक को आज किस नाम से जाना जाता है? इंडिया गेट, जो कि दिल्ली में है, ठीक है। अमर जवान ज्योति, ये क्या है भाई? ये उन्नीस सौ इकहत्तर के भारत पाकिस्तान युद्ध में शहीद और अज्ञात भारतीय सैनिकों का के याद में बनाया गया क्या है? ये स्मारक है। इस ज्योति का मशाल 26 जनवरी उन्नीस सौ बहत्तर को जलाई गई। 21 जनवरी 2022 की शाम तक यह मशाल जलती रही। अब इसे नेशनल वार मेमोरियल की अमर ज्योति में दर्ज कर दिया गया है, ध्यान रखना है आपको। इंडिया स्ट्रगल किसकी लिखी पुस्तक है? ये लिखी पुस्तक है सुभाष चंद्र बोस की लिखी पुस्तक है। पराक्रम दिवस कब मनाया जाता है? तेईस जनवरी को मनाया जाता है, ध्यान रखना है आपको। हरिपुरा अधिवेशन की अगर मैं बात करूँ उन्नीस सौ अड़तीस में होता है और इसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने किया। फॉरवर्ड जो है ब्लॉक की स्थापना कौन करते हैं? सुभाष चंद्र बोस उन्नीस सौ उनचालीस में। दिल्ली चलो का नारा दिया था कौन? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। हीरे का चमकना उदाहरण है पूर्ण आंतरिक परावर्तन का। संयुक्त राज्य अमेरिका ने किस वर्ष लोकतांत्रिक संविधान अपनाया था? सत्रह सौ सतासी में। वहीं 4 जुलाई सत्रह सौ छिहत्तर को यह स्वतंत्र हुआ था। बोस्टन टी पार्टी का संबंध किससे है? यह और घटना होती है सत्रह सौ तिहत्तर में और ये घटना अमेरिका की है। भारत में पाँच सौ रुपये तथा एक हज़ार रुपये के जो करेंसी के नोट थे पुराने वाले, किस वर्ष अमान्य घोषित कर दिया गया? 8 नवंबर 2016 को। और इसी कारण इसको क्या कहा जाता है? भारत में डीमोनेटाइजेशन कब हुआ था? तो ध्यान रखिएगा यही आठ जो नवंबर की बात हो रही है, नवंबर 2016 में होती है। भारत में मुद्रा का अवमूल्यन अब तक कितनी बार हुआ? तीन बार हो चुका है, उन्नीस सौ उनचास, उन्नीस सौ छियासठ, उन्नीस सौ इक्यानवे में। सबसे छोटा पक्षी कौन सा है? हमिंग बर्ड। तो सबसे बड़ा पक्षी कौन है? जीवित पक्षी शुतुरमुर्ग। सबसे छोटा पुष्प कौन है? बुल्फिया। और सबसे बड़ा पुष्प है रैफ्लेशिया। नेक्स्ट सवाल पे आते हैं। ग्यारह सौ बिरानवे में तराइन के दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज चौहान किसके किसके हाथों पराजित हुए थे? मोहम्मद गौरी के। तो तराइन का प्रथम युद्ध होता है कब? ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान और मोहम्मद गौरी के बीच में होता है। यहाँ पे पृथ्वीराज चौहान की जीत हो जाती है और मोहम्मद गौरी यहाँ पे हार जाता है। लेकिन दूसरी जो दूसरा युद्ध होता है उसमें क्या होते हैं? पृथ्वीराज चौहान हार जाते हैं, मोहम्मद गौरी जीत जाता है। महानदी और गोदावरी के डेल्टा किस मिट्टी से समृद्ध है? जलोढ़ मिट्टी से समृद्ध है। राष्ट्रीय जलमार्ग दो किस नदी पर है? ब्रह्मपुत्र नदी पर। कहाँ से कहाँ तक? धुबरी से सादिया असम में। राष्ट्रीय जलमार्ग वन किस नदी पर है? गंगा नदी पर है। इलाहाबाद यूपी से लेकर हल्दिया वेस्ट बंगाल तक। नीली क्रांति का अगर मैं बात करूँ संबंध किससे है? तो नीली क्रांति का संबंध है आपका मत्स्य पालन का। गोल्डन फाइबर किसे कहा जाता है? जूट को कहा जाता है। धूसर या ग्रे क्रांति का संबंध है उर्वरक उत्पादन से। गोल क्रांति का संबंध है आलू उत्पादन से। पीली क्रांति का संबंध है तिलहन उत्पादन से। गुलाबी क्रांति का संबंध है झींगा उत्पादन से। सिल्वर क्रांति का उत्पादन जो संबंध है अंडा उत्पादन से। काली जो क्रांति का संबंध है वो पेट्रोलियम उत्पादन से। नेक्स्ट सवाल पे थे, भारत की पहली महिला मुख्य चुनाव आयुक्त कौन थी? रमा देवी। रेबीज का टीका का आविष्कार किसने किया? लुई पाश्चर ने किया। गांधी इरविन सम, गांधी इरविन समझौता कब होता है? पाँच मार्च 1931 को। किसी विशेष निर्णय या कानून को रोकने के लिए किसी व्यक्ति, पार्टी या राष्ट्र के अधिकार को क्या कहा जाता है? Veto power. शोभा मुदगल का संबंध किससे? ये भारतीय शास्त्रीय संगीत की प्रख्यात गायिका थी, उत्तर प्रदेश की रहने वाली थी। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने किया था? पंडित मदन मोहन मालवीय ने नाइनटीन।